हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग? देखिए, पिछली क्लास में हम लोगों ने South-East Asia के बारे में पढ़ना शुरू किया था। तो South-East Asia के बारे में पढ़ते हुए हम लोगों ने सारे देश ट्रेस कर लिए थे, सारे देश की बाउंड्री ट्रेस कर ली थी, और इसके साथ ही साथ हम लोगों ने ये भी ट्रेस कर लिया था कि वास्तव में जो साउथ चाइना सी है ये किन-किन देशों के मध्य विवादित है और कौन-कौन से आइलैंड विवाद के कारण है। ये सारी बातें हम लोगों ने डिस्कस कर ली थी। आज हम लोगों को South-East Asia के उच्चावच के बारे में पढ़ना है, कितने प्राकृतिक भागों में इसको बांटा गया है। आज हम लोग बेसिक रूप से इसके बारे में अध्ययन करेंगे कि South-East Asia को कुल कितने प्राकृतिक भागों में विभाजित किया गया है। आज हम लोग इसका डिटेल में अध्ययन करेंगे। देखिए, एक बार हम आपको रिकॉल करा दें कि जो South-East Asia है इसमें कौन-कौन से देश शामिल हैं। तो इसमें एक देश हो गया म्यांमार, म्यांमार के बाद हो गया थाईलैंड, थाईलैंड के बाद हो गया लाओस, लाओस के बाद हो गया वियतनाम, वियतनाम के बाद हो गया मलेशिया, मलेशिया के बाद ये पूरा हो गया, इसका नाम है, पूरे का नाम है इंडोनेशिया, इंडोनेशिया के बाद ये हो गया फिलीपींस, यानी और उसके बाद एक देश कौन सा हो गया, ब्रुनेई। यानी कुल कितने देश हैं, तो 10 देश हैं। अब अगर हम लोग South-East Asia के उच्चावच की बात करें तो इसे बेसिक रूप से 4 भागों में बांटा गया है। यानी इसके उच्चावच कितने भागों में बांटा गया है, 4 भागों में बांटा गया है। इसमें से जो पहला है इसे कहते हैं हम लोग उत्तरी पठारी भाग। उत्तरी पठारी भाग में कौन-कौन से पठार आएँगे, सान का पठार, सियाम का पठार और लाओस का पठार आता है। कोरात के पठार की भी बात हम लोग करेंगे। उसके बाद है पर्वतीय प्रदेश। पर्वतीय प्रदेश की अगर बात करें तो इसमें अराकान योमा, पेगु योमा, तनासरिन पर्वत, अन्नाम कार्डिलेरा और इंडोनेशिया और फिलीपींस के पर्वत आते हैं। निम्न भूमिया की बात करें, लोअर लैंड की बात करें तो जो निम्न भूमियाँ हैं इसमें आयरवाड़ी, आयरवाड़ी को ही आज हम लोग किस नाम से जानते हैं, इरावदी, इरावदी सीतांग निम्न भूमि। उसके अलावा इसमें आएगा मिनाम निम्न भूमि, मीकांग निम्न भूमि और उसके बाद आता है रेड नदी का निम्न भूमि। और चौथा है द्वीप समूह। द्वीप समूह में इंडोनेशिया के द्वीप समूह, बोर्नियो आएगा और फिलीपींस के द्वीप समूह आते हैं। यानी कुल मिलाकर के South-East Asia को कुल कितने प्राकृतिक भागों में बांट दिया गया है, 4। पहला कौन सा, उत्तरी पठार, फिर पर्वतीय प्रदेश, फिर निम्न भूमियाँ और कौन कौन से हैं, द्वीप आते हैं। ये बात क्लियर समझ में आई? चलिए आगे प्रोसीड करते हैं। देखो, अब अगर पठारी भाग की बात करें तो पठारी भाग में ये आता है सान का पठार। देखो मैप में आपको दिख रहा होगा, ये जो मैप है इस मैप में इसका नाम क्या है, तो ये मैप जो हो गया इसका नाम है सान का पठार। क्या नाम है इसका, तो ये हो गया सान प्लेट्यू यानी सान का पठार। आइए सान के पठार के बारे में पूरा डिटेल में देख लेते हैं थोड़ा सा। देखो आप इसके पश्चिम में देखो आपको नदी जाती हुई दिख रही है, इस नदी का नाम क्या है, इरावदी। कौन सी नदी है, इरावदी नदी जा रही। अगर इसके पूरब में आप देखो तो ये जो नदी जा रही है इस नदी का नाम है सालविन। कौन सी नदी है, तो ये सालविन नदी प्रवाहित हो रही है। देखिए सान पठार कहाँ स्थित है, मैप में देखा हम लोग अभी हम लोगों ने कि सान का पठार म्यांमार के पूर्वी भाग में स्थित है।
इसकी रचना कब हुई है? तो इसकी रचना मेसोजोइक महाकल्प में हुई है। बहुत जल्द हम आपको ये पूरे कल्प के बारे में पूरा डिटेल में बताएँगे कि कैसे कैसे कौन कौन से कल्प आए, ये सारी बातें डिस्कस करेंगे। तो इसकी रचना मेसोजोइक महाकल्प के अंतिम चरण में हुई है। इरावदी इसके पश्चिम में अभी मैप में देखा हम लोगों ने, और सालबिन इसके पूरब में प्रवाहित होती है। ये शान का पठार किससे बना हुआ है? तो शान का पठार ग्रेनाइट, नीस, चूना पत्थर से निर्मित है। किससे बना हुआ है ये? तो ग्रेनाइट, नीस और चूना पत्थर से निर्मित है। यहाँ पर ज्वालामुखी पर्वत पाए जाते हैं। कौन से पर्वत पाए जाते हैं? ज्वालामुखी पर्वत पाए जाते हैं। दूसरा पठार है सियाम पठार। जो सियाम पठार है ये थाईलैंड के उत्तर पश्चिमी भाग में स्थित है। ये भी ग्रेनाइट नीस जैसी कठोर चट्टानों से निर्मित है। इसके पूरब में मीकांग और पश्चिम में सालबिन नदी बहती है। पूरब में कौन सी? मीकांग और पश्चिम में सालबिन नदी बहती है। पिग, वांग, याम, नान नामक नदियों ने इस नदी घाटियों ने इसका निर्माण किया है। ये बात समझ में आया? तो कौन सा पठार मिल गया आपको? सियाम का पठार मिल गया। एकदम क्लियर है? सियाम का पठार कहाँ है? थाईलैंड। कहाँ है? थाईलैंड। उसके बाद अगला पठार है जिसे हम लोग कहते हैं लाओस का पठार। कौन सा पठार? लाओस का पठार उत्तरी लाओस में स्थित है या हुन्नान और दक्षिण चीन के पठार का दक्षिणी भाग है। मीकांग की सहायक नदियाँ तथा माचू तथा का नदियाँ इसे विच्छेदित करती हैं। ये बात समझ में आया? तो याद रखिएगा कि सान पठार कहाँ है? म्यांमार में। सियाम का पठार थाईलैंड में, और लाओस का पठार कहाँ है? तो लाओस का पठार तो लाओस में है। ये क्लियर समझ में आया? तो ये हो गया पठारी भाग। अब अगर पर्वतीय भाग की बात की जाए तो ये जो पर्वत आपको दिख रहा है ये माउंटेन रीजन है अराकान योमा। मैप में देखो ये कौन सी है? अराकान योमा है। अब अगर हम लोग देखें तो देखो ये भारत का पोर्शन हो गया, ये कौन हो गया? इंडिया। ये इंडिया का भाग है। ये जो इंडिया में उत्तर से दक्षिण पर्वत श्रृंखला फैली हुई है पूरा, ये इसी को पूर्वांचल, आगे चल के नाम क्या है? अराकान योमा है। इस अराकान योमा के पूरब में अगर हम लोग देखें तो कौन सा विस्तार है? पेगू योमा का। तो अगर हम लोग यहाँ दक्षिण पूर्व एशिया के पर्वतों को देखें तो पहला माउंटेन कौन सा हो जाएगा? अराकान योमा। जो अराकान योमा है ये हिमालय का ही दक्षिणी अग्र मुड़ा हुआ भाग है। भारत और म्यांमार की सीमा का निर्धारण करता है। इसका निर्माण कब हुआ है? तो टर्सेरी कल्प में अवसादी चट्टानों में वलन की क्रिया से इसका निर्माण हुआ है। ढाल भारत की ओर तीव्र, म्यांमार की ओर साधारण है यानी मंद है। उत्तर में अधिक चौड़ा, कहाँ अधिक चौड़ा है? तो उत्तर में अधिक चौड़ा, दक्षिण में क्रमशः सकरा होता चला गया है। इसकी ऊंचाई उत्तर में अधिक और दक्षिण में कम है।
सबसे ऊंची पर्वत चोटी का नाम क्या है? याद रखिएगा, माउंट विक्टोरिया। अराकान योमा की ऊंची चोटी कौन सी है? माउंट विक्टोरिया है, जिसकी ऊंचाई कितनी है? 3109 मीटर। इसके बाद अगला माउंटेन कौन सा देखा हम लोगों ने? तो अगला माउंटेन हम लोगों ने देखा, उसका नाम है पेगुयोमा। क्या नाम है? पेगुयोमा। तो अराकान योमा के पूरब में उत्तर दक्षिण दिशा में विस्तृत है। कहां विस्तृत है? तो अराकान योमा के पूरब में उत्तर दक्षिण दिशा में विस्तृत है माउंट पोपा। कौन सा? तो माउंट पोपा सुप्त ज्वालामुखी इसी पर स्थित है। कौन सा? माउंट पोपा। बहुत बार पेपर में पूछा गया है कि माउंट पोपा ज्वालामुखी कहां पाया जाता है, तो माउंट पोपा कहां मिलेगा? म्यांमार में। किस पर्वत पर? पेगू योमा पर। उसके बाद है तनासरिन पर्वत। ये सान पठार का ही विस्तार माना जाता है। म्यांमार और थाईलैंड की सीमा के साथ साथ उत्तर दक्षिण दिशा में विस्तृत है। इसकी रचना नीस, चूना पत्थर तथा सोरा से हुई है। नेक्स्ट माउंटेन है अन्नाम कार्डिलेरा। देखो ये जो आपको दिख रहा है ये है अन्नाम पर्वत श्रेणी, अन्नाम कार्डिलेरा है, जो कि वियतनाम में है। देखो लाओस के पठार से ये कैसे तो उत्तर से दक्षिण दिशा में फैला हुआ है वियतनाम में। इसी का नाम क्या है? अन्नाम कार्डिलेरा। तो अन्नाम कार्डिलेरा लाओस के पठार से प्रारंभ होकर दक्षिण पूर्व दिशा में, दक्षिण पूर्व दिशा में वियतनाम के तट के समानांतर उत्तर से दक्षिण की ओर फैला हुआ है। लाओस वियतनाम का सीमा निर्धारण करता है। अन्नाम गेट और कोल्डस नुआग इसका प्रमुख दर्रा है। इसमें दो मेन दर्रे हैं, एक का नाम क्या है? अन्नाम गेट, और दूसरे का नाम क्या है? कोल्डस नुआग। इसके बाद अगर हम लोग इंडोनेशिया और फिलीपींस के पर्वत की बात करें तो मैप में आओ आपको दिखाते हैं। देखिए ये आपको दिख रहा होगा सुमात्रा आइलैंड है। इस सुमात्रा आइलैंड पर आपको देखो पर्वत दिख रहा होगा पेग बारिसान। तो पेग बारिसान इस सुमात्रा आइलैंड के दक्षिण में, दक्षिण में पूरा तटीय भागों में फैला हुआ है। नाम क्या है इसका? इसका नाम है पेग बारिसान। तो ये कहां हो गया? इंडोनेशिया में। उसके बाद जरा बोर्नियो पर अगर आप देखो तो आपको इसमें कई सारे माउंटेन दिख रहे होंगे, जैसे वानेर श्रेणी आप देख रहे होंगे, पेगुनगन मुल्लुर आप देख रहे होंगे, तमाबो पर्वत श्रेणी। ये बात समझ में आया? तो ये किस पर हो गया? बोर्नियो पर हो गया। ये बात समझ में आया? उसके बाद अगर हम लोग देखें तो ये आप देखो आपको जावा पर भी माउंटेन रेंज दिख रहा होगा। किस पे? जावा पर। देखो ये पूरा कौन सा रेंज हो गया? तो जावा पर भी माउंटेन रेंज हो गया। ये क्लियर समझ में आया? उसके अलावा अगर हम लोग देखें तो फिलीपींस में भी माउंटेन रेंज मिलते हैं। कौन कौन से मिलते हैं देखिए जरा। देखो इंडोनेशिया और फिलीपींस के जो पर्वत हैं ये टर्सरी युग के बलित पर्वत हैं। सुमात्रा पर अभी पढ़ा था पेग, पेग बारिशान पश्चिमी तट के समानांतर फैला हुआ है। सारावाक में होन्स रेंज व पीनाम्बो रेंज, और कलीमंतान यानी वो बोर्नियो वाले पर मुल्लर गेब और सवेनर गेब रेंज स्थित है। जो फिलीपींस द्वीप समूह है, ये जलमग्न पर्वतों के ऊपरी भाग है। याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है। फिलीपींस द्वीप समूह जलमग्न पर्वतों के ऊपरी भाग हैं। यहाँ अनेक सक्रिय और सुप्त ज्वालामुखी पर्वत पाए जाते हैं। ये बात समझ में आया? आगे देखिए। अब अगर दक्षिण पूर्व एशिया के उच्चावच में आगे हम लोग बढ़ें तो लोलैंड यानी निम्न भूमियाँ हैं। याद रखिएगा, कोई भी निम्न भूमि हो, निम्न भूमि का निर्माण वहाँ की नदियों के द्वारा किया जाता है। तो जब हम लोग दक्षिण पूर्व एशिया के अपवाह के बारे में पढ़ेंगे तो ये लोलैंड हम लोगों को क्लियर समझ में आएगा। अभी हम थोड़ा आपको बता देते हैं, जैसे देखो आयरवाड़ी या इरावदी और सीतांग निम्न भूमि। तो अब आप देखो ये इरावदी नदी घाटी में मिलेगा और उसके डेल्टा तथा सीतांग नदी घाटी एवं उसके डेल्टा शामिल किए जाएँगे। ये कहाँ फैला हुआ है? पेगुयोमा इसके बीच में फैला हुआ है। उसके बाद अगला है मीनाम निम्न भूमि, तो ये भी थाईलैंड का विस्तृत मैदान है। कॉप मिट्टी से निर्मित है, महत्वपूर्ण नदी का नाम क्या है? मीनाम, उसी के नाम पर। उसके बाद मीकांग निम्न भूमि, ये लंबाकार मैदान है, ये वियतनाम के दक्षिणी भाग, कंबोडिया, थाईलैंड और लाओस में है। तो जब हम लोग मीकांग नदी के बारे में पढ़ेंगे तो वहां आपको पूरा डिटेल में हम आपको दिखाएँगे। उसके बाद लाओस में स्थित लुआंग प्राबांग में मीकांग डेल्टा पर स्थित हो चिनमिन नगर तक फैला हुआ है, यानी इसका लाओस से लेकर कहां तक? वियतनाम तक विस्तार मिलता है। किसका? तो मीकांग निम्न भूमि का। उसके बाद अगर हम लोग देखें तो रेड नदी का निम्न भूमि, रेड नदी जो कि वियतनाम की प्रमुख नदी है, चाइना से होकर के आती है, ये उत्तरी वियतनाम में स्थित है। देखो उत्तर में चीन की पहाड़ी, पश्चिम में लाओस का पठार, दक्षिण में अन्नाम कार्डिलेरा और पूर्व में टानकिन की खाड़ी इसके स्थित है। ये बात समझ में आया? तो ये निम्न भूमियाँ हो गई। किसके द्वारा बनाई गई हैं? नदियों के द्वारा निर्मित की गई हैं। और अगला भाग आता है आइलैंड का, द्वीप का। तो देखो इसका निर्माण अल्पाइन अथवा टर्सेरी युग में बलन पर्वतों के समुद्र में डूब जाने से निर्मित हुए हैं। ये द्वीप फेस्टूस के रूप में व्यवस्थित हैं, फेस्टून के रूप में व्यवस्थित हैं, जिन्हें कई समुद्रों एवं खाड़ियों ने घेर रखा है। ये बात समझ में आया? उसके बाद देखो सारे आइलैंड आप लोगों ने देख लिया है, उसमें कोई असुविधा आपको नहीं है। एक बार हम इंडोनेशिया कुछ आइलैंड आपको पढ़ के सुना दे रहे हैं, मैप में हमने आपको पूरा डिटेल में दिखाया भी है, पिछले वीडियो में जाकर के आप देख लीजिएगा। इंडोनेशिया में अगर देखें तो Sumatra, Java, Madura, Bali, Lombok, Sumbawa, Sumba, Flores, Lomblen, Timor, Wetar, Borneo, Sulawesi, Sula, Molucca, Irian Jaya आते हैं। ऐसे फिलीपींस में Luzon, Samar, Leyte, Panay, Negros, Palawan और मिंडानाओ आते हैं। ये बात समझ में आया? तो ये आइलैंड हो गए। यानी कुल मिलाकर के जो चारों भाग में उच्चावच बांटे गए थे उन चारों के बारे में डिटेल में हम लोगों ने पढ़ लिया है। इससे आगे बाकी जो South-East Asia की इकोनॉमिक है, जो यहाँ की नदियां हैं, जो इनका अपवाह है, उसके बारे में हम लोग अगली क्लास में पढ़ेंगे। इसको खूब देखिएगा, याद कीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you. जय हिंद।